हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस सेट 7। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, सोवियत संघ किस वर्ष में टूटा था? सोवियत संघ किस वर्ष में टूटा था यह हम बताएंगे। तो यह करेक्ट आंसर डी होगा, 1991 में टूटा था। आगे देखेंगे सेकंड, बस्टिल जेल पर जनता के हमले ने कौन सी घटना को जन्म दिया था? बस्टिल जेल पर जनता के हमले ने कौन सी घटना को जन्म दिया था? तो वह फ्रांस की क्रांति की घटना थी, उसको बस जब हमला हुआ था तो उसके दौरान फ्रांस की क्रांति हुई थी। आगे का क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड किस वर्ष अस्तित्व में आया था? यह हमें बताना है कि उत्तराखंड किस वर्ष अस्तित्व में आया था। तो वह सन 2000 में अस्तित्व में आया था। ऑप्शन डी सही है। 1 नवंबर सन 2000, 1 नवंबर सन 2000 को इस दिन, मतलब इस 1 नवंबर सन 2000 को उत्तराखंड के स्थापना दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन यह अस्तित्व में आया था। आगे देखेंगे, नालंदा किस धर्म का प्राचीन शिक्षण संस्थान था? नालंदा विश्वविद्यालय जो है वो किस धर्म का शिक्षण संस्थान था? वह बौद्ध धर्म का शिक्षण संस्थान था। और यह भारत में प्राचीन मगध साम्राज्य, जो कि मगध बिहार में है, उसका एक बौद्ध मठ भी था। ठीक है, आगे का क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में सरहद गांधी के नाम से जा, किसे जाना जाता था? भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में सरहद गांधी के नाम से किसे जाना जाता था? देखिए यहाँ पर सही उत्तर है खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्हें ही सरहद गांधी के नाम से जाना जाता था। आगे का क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? भारत का सबसे छोटा राज्य हम बताएंगे तो वह हो जाएगा गोवा। गोवा का नाम जो है सबसे छोटा राज्य में आता है। अब ऐसा नहीं है कि आप ब्लू है पानी पानी करने लगे। आगे का क्वेश्चन देखते हैं, सत्ता में सत्तारूढ़ किसके प्रति उत्तरदायी होता है? यह किसके प्रति उत्तरदायी होता है? लोगों के प्रति उत्तरदायी होता है। ठीक है, सत्ता में सत्तारूढ़वाद लोगों के प्रति उत्तरदायी होता है। आगे का क्वेश्चन, निम्न में क्या राज्य सूची में शामिल है? राज्य सूची में क्या शामिल है? पुलिस। ठीक है, पुलिस। पुलिस की तैयारी भी आप लोग कर रहे हैं, इसका याद कर लीजिए यहाँ से।
भारत में जीएसटी कब से लागू हुआ था? जीएसटी कब से लागू हुआ? 1 जुलाई 2017 से जीएसटी लागू हुआ था भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ही भूमि पर एक साथ दो या दो से अधिक फसलें, दो या दो से अधिक फसलें उगाना कौन सी फसल प्रणाली से संबंधित है? कौन सी फसल प्रणाली से? मिश्रित फसल प्रणाली से। ठीक है, मिश्रित फसल प्रणाली दो मतलब एक साथ दो या दो से अधिक फसलें मतलब उगाई जाती हैं। जैसे कि देखिए गेहूं और सरसों एक साथ लोग उगाते हैं, वो मिश्रित में आता है। उसके साथ साथ गेहूं और चना, इसको भी एक साथ उगाया जा सकता है, मतलब उगाया जाता है, तो वह भी मिश्रित के अंतर्गत आएगा। आगे का क्वेश्चन, भारत में पल्स पोलियो प्रतिरक्षण कार्यक्रम शुरू किया गया, कब शुरू किया गया? तो यह उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया। इस कार्यक्रम के दौरान जो पाँच वर्ष से पाँच वर्ष से जो कम के बच्चे होते हैं उनको ओरल पोलियो टीका की खुराक दी जाती है, जिससे कि उनमें पोलियो का मतलब ना हो पाए उनको, इसके लिए दिया जाता है। आगे का क्वेश्चन देखें, जीएसटी का पूर्ण अर्थ क्या होता है? यहाँ पर जीएसटी का जो है फुल फॉर्म पूछा है, तो यहाँ पर हो जाएगा गुड्स एंड सर्विस टैक्स। ठीक है, आप याद रखिएगा कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ऐसा नहीं कि कुछ और ही आप गुड नाइट और स्वीट ड्रीम्स याद करने लगे। तो आगे का क्वेश्चन देखते हैं, आइए तेरह नंबर, दिए गए विकल्पों में से कौन सी बीमारी सुअर से फैलती है? सुअर से फैलने वाली बीमारी पूछा है यहाँ पर, जो कि करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वाइन फ्लू। स्वाइन फ्लू, अब इसके लक्षण कुछ हम आपको बता देते हैं, जैसे बुखार, खांसी, आंखें लाल होना, भौंकना, और जैसे सांस लेने में मतलब समस्या का होना, ये सब जो है स्वाइन फ्लू अगर होगा तो उसके लक्षण ये सब दिखाई देंगे। आगे का क्वेश्चन देखेंगे, सीसा भौतिकी के किस सिद्धांत का उदाहरण है? किस सिद्धांत का उदाहरण है यह बताएंगे, तो यह बल का उदाहरण है। ठीक है, आगे, डेंगू के समय रक्तस्राव प्लेटलेट्स की संख्या किसकी कमी के कारण होता है? डेंगू के समय पूछा है कि प्लेटलेट्स की संख्या जो कम हो जाती है वो किसकी कमी के कारण, कारण होती है? तो वह प्लाज्मा की कमी के कारण होती है, प्लेटलेट्स कम होने लगते हैं, किसके कारण? प्लाज्मा के कारण। आगे, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक तन्य है? यहाँ पर वो धातु बताना है जिसकी तन्यता सबसे अधिक हो। तो सबसे अधिक तन्यता सोना का होगा। आप जानते होंगे सोना को देखिए मतलब उसका कितना भी पतला तार बनाया जा सकता है, उससे मतलब कितने आभूषण बनाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो उसकी तन्यता बहुत अधिक होती है।
आगे क्वेश्चन देखें सेवनटीन, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? प्लासी का युद्ध हमें बताना है, यह हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। किसके बीच हुआ था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी और मुगल बादशाह जो शाह आलम द्वितीय के बीच हुआ था। ठीक है, मुगल बादशाह जो है शाह आलम द्वितीय था और ईस्ट इंडिया कंपनी, इन दोनों के बीच यह युद्ध लड़ा गया था, प्लासी में लड़ा गया था। ये तो क्वेश्चन में ही बता रहा है। तो ये क्वेश्चन आगे का हम देखें, वर्तमान में कजाकिस्तान की राजधानी क्या है? कजाकिस्तान की राजधानी पूछा है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नूर सुल्तान। ठीक है, आगे का क्वेश्चन, किस राज्य ने रसगुल्ला को जीआई टैग प्रदान किया है? रसगुल्ला को जीआई टैग कौन से राज्य ने प्रदान किया है? देखिए यहाँ पर सही उत्तर उड़ीसा हो जाएगा। और इससे पहले पश्चिम बंगाल ने भी जीआई टैग रसगुल्ला को प्रदान किया है। और हम एक और यहाँ पे बता दें, जीआई टैग, जीआई टैग जो है सबसे ज़्यादा जीआई टैग वाला राज्य उत्तराखंड है। ठीक है, उत्तराखंड। आगे का क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश सरकार ने शराब की एमपी शराब की एमआरपी पर स्पेशल कोरोना वैक्सीन लगाने की घोषणा की है? किस राज्य ने की है पूछा है, तो ये हो जाएगा दिल्ली। दिल्ली ने, दिल्ली द्वारा किया गया है। आगे का क्वेश्चन, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखेंगे, मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? मधुमक्खी पालन हमें बताना है कि मधुमक्खी पालन को क्या कहते हैं। मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं। और यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण है सेरीकल्चर, ये रेशम के कीट पालन को कहते हैं। रेशम के कीट को पालन को हम सेरीकल्चर कहते हैं, जिससे रेशम के धागे बनाए जाते हैं, तो रेशम कीट पालन को कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, रिपब्लिक पुस्तक के लेखक कौन है? यहाँ पर हम बताएंगे कि रिपब्लिक पुस्तक के लेखक हो जाएंगे प्लेटो। और प्लेटो किसके शिष्य थे? तो वह सुकरात के शिष्य थे। प्लेटो सुकरात के शिष्य थे। ये क्वेश्चन ये भी महत्वपूर्ण है, सुकरात के शिष्य थे। आगे का देखें, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? किस संविधान, किस देश के संविधान से लिए गए हैं? यूएसएसआर के संविधान से लिए गए हैं। ऑप्शन ए करेक्ट है। आगे देखें, विश्व में किस देश की साक्षरता दर सबसे अधिक है? किस देश की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो वह रूस का सबसे अधिक है। ठीक है, अगला, किस पूर्व प्रधानमंत्री ने चेंजिंग इंडिया पुस्तक लिखी? चेंजिंग इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? मनमोहन सिंह ने। मनमोहन सिंह के मन में आया होगा तो इन्होंने लिख दिया होगा चेंजिंग इंडिया पुस्तक। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय जलीय जंतु है? राष्ट्रीय जलीय जंतु पूछा है तो ये रिवर डॉल्फिन हो जाएगा।
नेक्स्ट, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। अगला क्वेश्चन, कथकली किस राज्य से है? कथकली यहाँ पर, कथकली का संबंध किस राज्य से है, ये क्वेश्चन है यहाँ पर। तो यह केरल से हो जाएगा कथकली, और ये केरल, कथकली केरल, और कथक जो है उत्तर प्रदेश का है। कथक कंफ्यूज ना होइएगा, उत्तर प्रदेश का कथक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में आलमगीर मतलब आलमगीरपुर स्थित है? तो यह मेरठ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकी साम्राज्य की स्थापना कहाँ पर की गई है? सरकी साम्राज्य की स्थापना हम बताएंगे कहाँ पर की गई है। यह जौनपुर में की गई है। और सरकी वंश के संस्थापक कौन थे? उसर्क, ये थे उसर्क, ठीक है। ऐसे आप ये थोड़ा याद कर लीजिएगा, नाम थोड़ा सा अलग ही है, ठीक है। उसर्क थे, मलिक उसर्क। बहु बेगम का मकबरा कहाँ पर स्थित है? बहु बेगम का मकबरा फैजाबाद में, अयोध्या फैजाबाद में स्थित है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए एक और चीज़ मैं बता दूं, ये किसने बनवाया था? तो नवाब सुजा उद्दौला। किसने बनवाया था? नवाब सुजा उद्दौला ने। किसके लिए बनवाया था? अपनी पत्नी के याद में बनवाया था, ठीक है, सुजा उद औला, ठीक है, इन्होंने पत्नी के याद में बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किया था। कहाँ से किया था? तो लखनऊ से किया था, ठीक। अगला, उत्तर प्रदेश को किस नाम से जाना जाता था? किस नाम से जाना जाता था? तो यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। देखिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश, जब आपको कोई उत्तर आता है तो आप कैसे बताते हैं? यूं बता देते हैं, यूं यूनाइटेड, यूं उत्तर बता देते हैं। तो ऐसे उत्तर प्रदेश को यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट, नाच के तो पहचान के रचयिता कौन थे? नाच के तो पहचान के रचयिता सदल मिश्र थे, ठीक। नेक्स्ट देखें, माधुरी पत्रिका प्रकाशन कहाँ से होता था? माधुरी पत्रिका प्रकाशन कहाँ से होता था? देखिए लखनऊ से होता था, ठीक है। माधुरी पत्रिका का प्रकाशन लखनऊ से होता था। देखिए लखनऊ, नौ, ठीक है। माधुरी जो है वो क्या लाखों जो है नए नए चीज़ों का डिमांड करेंगी। क्यों? क्योंकि वो तो महिलाएं होती हैं ना जो डिमांड करती रहती हैं, तो वैसे ही वो भी हैं माधुरी, लाखों जो है नई नई चीज़ों का डिमांड करती हैं।
ठीक है, नेक्स्ट, भारत और नेपाल के मध्य द्वितीय व्यापार लगभग कितने बिलियन डॉलर का है? कितने बिलियन डॉलर का है? आठ दशमलव दो सात डॉलर का है। ठीक है, नेक्स्ट है, सर्वप्रथम किस देश ने महिला को मतदान की अनुमति की थी? किस देश ने की थी? न्यूजीलैंड। महिलाएं होती ही हैं जो नई नई चीज़ों का डिमांड करती हैं, तो इसलिए यहाँ पे न्यूजीलैंड ने इनको पहले अनुमति दे दी। ठीक है, अगला क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल कौन सा है? उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल पलाश हो जाएगा। ठीक है, और आप कमेंट में बताइएगा कि उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष कौन सा है। ठीक है, और ये भी बताइएगा कि कितना क्वेश्चन आपका सही हुआ और ये वीडियो कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thanks for watching.